फॉर्मेट बना लेते हैं पहले। एक कितने डिपार्टमेंट है? दो ही है ना, क्लॉथ डिपार्टमेंट और टेलरिंग डिपार्टमेंट। और शायद इस टाइप का क्वेश्चन लास्ट ईयर पूछा भी गया था आपके एग्जाम, जहां तक मुझे याद है। चलिए ये हो गया हमारा पहला क्या है, और टेलरिंग है ना, क्लॉथ टेलरिंग। दिखता नहीं है इसलिए मैं इसको नीचे कर देता हूँ, ठीक है, और इस क्वेश्चन को बड़ा कर देता हूँ। ऊपर लिख देते हैं department trading and profit and loss account, ठीक है। और यहाँ डेट 31 मार्च 2017 ये भी लिख लेते हैं, 31/3/2000, ठीक है, डेट भी दे दूंगा, ठीक है। क्वेश्चन क्या कहता है? कहता है the firm Apex industry have two department, एक है हमारा क्लोथ डिपार्टमेंट, एक है हमारा tailoring department. Tailoring department gets all requirement of cloth from cloth department, यानी टेलरिंग डिपार्टमेंट का मतलब जहां कपड़े सिला जाता है और क्लॉथ मतलब जहां पे कपड़े का थान आता है। तो टेलरिंग डिपार्टमेंट जो है ना, यानी मान लेते हैं एक टेलरिंग डिपार्टमेंट एक क्लॉथ, इसको जब भी कपड़े की जरूरत पड़ती है तो सारा क्लॉथ डिपार्टमेंट से ही खरीदता है। कहता है tailoring department all its requirement of cloth from cloth department, मतलब जितने भी कपड़े की जरूरत पड़ेगी वो सारा ये इसी से लेगा, बाहर से नहीं खरीदेगा, ठीक है।
आगे कहता है cloth department are usual selling price, और जो क्लॉथ डिपार्टमेंट इसको कोई भी सामान देगा वो हमेशा सेलिंग प्राइस पे होगा, ठीक है, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में देखा। From the following particular prepare departmental trading and profit and loss account for the year ended 31 मार्च 2017। कहता है ओपनिंग स्टॉक अब दोनों के पास है, टेलरिंग के पास भी और इसके पास भी, तो यहाँ लिख ले टू ओपनिंग स्टॉक। ओपनिंग कितने कितने हैं, 60,000 और 8,000। परच-, परचेज 60,000, परचेज 3, 40 और 5, तो इधर लिख ले परचेज 340 और 5,000। इसके बाद देखा जाए तो क्या है हमारे पास, सेल्स दे रखा है जो कि हम बाय साइड में लिखेंगे, बाय सेल्स 4 लाख और 80,000, ठीक है, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया। Transfer of cloth tailoring department से, अब जो भी टेलरिंग डिपार्टमेंट से ट्रांसफर हुआ, यानी कहता है transfer of cloth to tailoring department, ये एक 50,000 ना गलत लग गया जो, चलो ठीक है, वो 50,000 एक जगह गलत, मतलब टेलरिंग डिपार्टमेंट क्योंकि कहाँ से ले रहा था, क्लॉथ डिपार्टमेंट से ले रहा था, तो टेलरिंग डिपार्टमेंट को जो दिया है, तो टेलरिंग डिपार्टमेंट को जो भी हमने क्लॉथ ट्रांसफर किया है, तो ट्रांसफर यहाँ पे आ जाएगा, क्लॉथ ट्रांसफर, तो इसके लिए परचेज हो जाएगा, है ना, और सेल किसके लिए हो जाएगा, क्लॉथ डिपार्टमेंट के लिए, इसके लिए सेल हो जाएगा। ये ध्यान रखिएगा, ये एक ही जगह आना चाहिए था कि जो ट्रांसफर टू कहता है ना, तो हमें यहाँ पे टेलरिंग डिपार्टमेंट में दिखाना चाहिए था, सिर्फ ये दिखाने की जरूरत नहीं था, ठीक है, वो डल गया, वो मिसप्रिंट है। मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस 12,000, सिर्फ एक ही जगह है, टू मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस, मैन्युफैक्चरिंग एक्सपेंस कितने हैं, 12,000 रुपए, और किसमें है, टेलरिंग में, क्योंकि यहीं पे मैन्युफैक्चर हो रहा है। बस। सेलिंग एक्सपेंस ये तो साहब पी एंड एल का पार्ट है, तो इसको यहाँ लाइन खींच देते हैं।
कौन सा एक्सपेंस है हमारा? सेलिंग एक्सपेंस, यहाँ लिख लेते हैं सेलिंग एक्सपेंस कितने हैं? पाँच हजार, दो हजार, ठीक है। चलो ये भी हो गया। अब क्लोजिंग स्टॉक दस और पंद्रह है, बाय क्लोजिंग कितने? एक लाख पंद्रह। चलिए क्या कहते हैं, the stock in tailoring department may be assumed the consist 80% cloth and 20% other expense. मतलब जो हमारा स्टॉक है यहाँ पे, इसमें 80% तो स्टॉक जो कि हमने पीछे से लिया है वो है, और उसके ऊपर 20% हम अलग से कुछ खर्चा करते हैं उसके ऊपर। यानी हमारे पास जो स्टॉक हमारे पास आया था पचास हजार आया था ना, तो पचास हजार में ऐसा रहा कि भैया इसका रेशो 80 और 20 का हो गया। अभी आगे और एक्सप्लेन करेंगे। कहता है general expense of the business of the year comes to twenty three thousand rupees. अब इसने बताया ही नहीं कि भैया कहाँ का है, तो generally general expense general P and L में चला जाएगा। ये कहाँ चला जाएगा? जनरल पी एंड एल में चला जाएगा, ठीक है। और कहता है इन 2015 और 16, 15 और 16 की बात करें तो इस साल की बात नहीं कर रहा, वो बात कर रहा है लास्ट ईयर की, लास्ट ईयर की बात कर रहा है 15-16। कह रहा है 15-16 department earn gross profit 30%, यानी सर पिछले साल फर्म ने 30% का मुनाफा ग्रॉस प्रॉफिट कमाया था पिछले साल, इस साल नहीं पिछले साल। तो हमारे पास दोनों स्टॉक हैं, एक यहाँ पे भी स्टॉक है और एक क्योंकि इसी के इसने बेचा है, क्लॉथ ने इसको बेचा है, तो इसके स्टॉक में प्रॉफिट जुड़ा होगा। तो अब यहाँ जो बात कर रहा है, जो 30% की प्रॉफिट की बात चल रही है, ये ओपनिंग वाले पे है, इस पे, क्योंकि जो ओपनिंग स्टॉक होगा वो इस साल का नहीं होगा, क्योंकि पिछले साल का जो क्लोजिंग बना होगा वही तो ओपनिंग बना होगा। तो यानी इसके ऊपर जो प्रॉफिट मार्जिन है वो 30% क्वेश्चन बता रहा है आपको, समझो किस पे नहीं, स्टॉक इसका होगा और क्लॉथ ने ही तो टेलरिंग को बेचा होगा, समझे। देखिए पढ़ते हैं, मैं एक बार फिर पढ़ देता हूं। कहता है स्टॉक ऑफ टेलरिंग डिपार्टमेंट, किसकी स्टॉक की बात कर रहा है? टेलरिंग डिपार्टमेंट की, यानी ये वाला, एक ये और एक ये।
May be assume consist 80%, जो 80% हिस्सा है वो क्लॉथ है सिर्फ उसमें, और हम क्लॉथ डिपार्टमेंट से तो सिर्फ कपड़ा ही खरीदा होगा हमने, और जो 20% हिस्सा है वो तो और कुछ एक्सपेंस है, इसके अंदर तो हम कुछ कर ही नहीं सकते, ठीक है। तो इसका मतलब जो ओपनिंग स्टॉक है हमारा अस्सी हजार का, आठ हजार का सॉरी, इसमें दो टुकड़े हो गए। 80% कितना हुआ इसका, ये सिर्फ क्लॉथ है, और बाकी 20% जो 1600 है ये तो अदर एक्सपेंस है। तो प्रॉफिट का हिस्सा सिर्फ इस पे जुड़ा होगा, वो भी किस पे, और ये कहता है कि कितने परसेंट है से ग्रॉस प्रॉफिट 30% सेल्स पे है। तो हमें अब परसेंटेज कन्वर्ट करना ही नहीं है, क्योंकि ये जो दे रखा होगा ऑलरेडी क्या होगा ये, क्योंकि इसका स्टॉक सेलिंग प्राइस पे ही होगा, समझे। क्या हम इसमें 30% क्या कॉस्ट पे बनाएँगे? नहीं, सेलिंग प्राइस पे अगर जीपी दे रखा है तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। पिछले क्वेश्चन में देखोगे तो वो कॉस्ट प्राइस पे दे रहा था, ठीक है ना, और इस वाले क्वेश्चन में सेलिंग प्राइस पे, तो 30% इसके ऊपर प्रॉफिट जुड़ा हुआ है। तो इस वाले ओपनिंग स्टॉक पे हम अभी निकाल लेते हैं unrealised profit, unrealised profit UNP कर रहा हूं, ठीक है। कितने आ जाएँगे, 6400, और इसके अंदर 30% मुनाफा ऐड किया हुआ है, तो ये आ जाएगा हमारा 1920 रुपए, 1920 रुपए, ठीक है। यहां तक समझ में आया। अब हमने ओपनिंग स्टॉक किसका निकाला, ये ओपनिंग, ओपनिंग स्टॉक का तो बड़े आसानी से निकाल लिया, लेकिन सर क्लोजिंग स्टॉक का भी हम आसानी से निकाल सकते हैं, लेकिन हमें आप परसेंटेज तो बताओ, क्या बता दो। और परसेंटेज तो ये ओपनिंग का दे रखा था जो कि डेट भी है, तो क्लोजिंग का परसेंटेज निकालने के लिए सिंपल हमें क्या मदद लेनी पड़ेगी, जो ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो होता है वो फॉर्मूला लेना पड़ेगा। आपने ट्वेल्थ में करा है ये रेशियो वाले चैप्टर में, ग्रॉस प्रॉफिट रेशियो। क्या फॉर्मूला होता है सर? फॉर्मूला होता है gross profit divided by sales into 100। अब यहां पे सेल्स पता है क्या होगा, दोनों सेल्स होगा, कौन सा, आउटसाइडर सेल्स प्लस में स्टॉक ट्रांसफर, और अगर कोई सेल्स रिटर्न है तो माइनस हो जाएगा, समझे। सेल्स का मतलब ग्रॉस प्रॉफिट आपको निकालना पड़ेगा। तो मैं अपने वाले क्वेश्चन में पहले फटाफट ग्रॉस प्रॉफिट निकाल लेता हूं। तो ग्रॉस प्रॉफिट पहले का चार लाख पांच लाख पचास हजार, पाँच लाख। यहाँ का ग्रॉस प्रॉफिट एक पचास, साठ, एक पचास। सेम इधर का देख लेते हैं, अस्सी और पंद्रह, नाइन्टी फाइव। और यहाँ का ग्रॉस प्रॉफिट, यहाँ का ग्रॉस प्रॉफिट 95 माइनस आठ हजार, पाँच हजार माइनस पचास हजार, बीस हजार। अब हमें ग्रॉस प्रॉफिट का मतलब कि भैया तुमने कितने परसेंट प्रॉफिट कमाया है, तो हमें ग्रॉस प्रॉफिट, वैसे क्लोजिंग स्टॉक किसका है, टेलरिंग का है, तो लेकिन टेलरिंग डिपार्टमेंट ने थोड़ी ना प्रॉफिट कमाया, प्रॉफिट किसने कमाया होगा सोचो, किसने किसको सामान भेजा है, क्लॉथ ने किसको भेजा है, टेलरिंग को। तो बताओ क्लॉथ डिपार्टमेंट जब सामान गुड्स को भेज रहा है तो प्रॉफिट कौन कमा रहा होगा, क्लॉथ डिपार्टमेंट कमा रहा होगा कि टेलरिंग कमा रहा होगा, टेलरिंग तो बस खरीद रहा है। तो जो प्रॉफिट कमा रहा होगा, जैसे कि क्लॉथ डिपार्टमेंट प्रॉफिट कमा रहा है, तो उसी का तो जीपी रेशो निकालेंगे हम, ठीक है ना। तो अब हमें जीपी रेशो किसका निकालना पड़ेगा, इसका। तो इसका जो टोटल सेल्स होगा वो ये दोनों मिला के हो जाएगा। मैंने बताया स्टॉक ट्रांसफर भी लोगे, और प्रॉफिट ये मिल गया पंद्रह हजार, तो चार लाख पचास हजार डिवाइडेड बाय पंद्रह हजार, तो यहाँ पे आ जाएगा जीपी रेशो चार लाख, सॉरी पहले पंद्रह हजार ऊपर ग्रॉस प्रॉफिट डिवाइडेड बाय चार लाख इंटू हंड्रेड, तो ये आ जाएगा थर्टी थ्री परसेंट, यानी thirty three point three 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 percent, और दूसरे शब्दों में बोले तो वन बाय थ्री ये निकलता है, जो कि इजी पड़ जाता है वन बाय थ्री करना, ठीक है। तो अब हमारे पास पता चल गया कि भैया क्लोजिंग स्टॉक जो है, क्लोजिंग स्टॉक जो है वो कितना है, क्लोजिंग स्टॉक बताओ, देख लो क्लोजिंग स्टॉक पंद्रह हजार है, और इस पंद्रह हजार के तो दो टुकड़े हो जाएंगे, क्योंकि जो क्लॉथ का हिस्सा इस पंद्रह हजार में जुड़ा होगा वो मात्र अस्सी परसेंट है, तो अस्सी परसेंट हिस्से पे ही काम होगा, तो इसका अस्सी परसेंट क्या आएगा, और बाकी का जो ट्वेंटी परसेंट बच गया हमारा तीन हजार रुपए, वो तो अदर एक्सपेंसेस का तो कोई रोल ही नहीं है इसमें। तो इसके ऊपर हमने प्रॉफिट निकालना है। तो अगर हम यहाँ पे निकालते हैं क्या, अनरियलाइज प्रॉफिट, अनरियलाइज प्रॉफिट किस पे निकालेंगे, बारह हजार। प्रॉफिट रेशियो क्या है, वन बाय थ्री, क्योंकि ये जब भी निकलेगा तो सेल्स पे ही निकलेगा, तो यानी चार हजार निकल गया, और ये किस पे निकला सर, क्लोजिंग स्टॉक, ठीक है। अब यहीं पे हम क्या करते हैं कि जर्नल पी एंड एल बना लेते हैं, क्योंकि पीछे जर्नल पी एंड एल, इधर वैसे स्पेस है हमारे पास, हाँ यहाँ बना ले, क्या यहीं बना ले। वैसे यहाँ पे नेट प्रॉफिट भी नहीं निकाला, पहले नेट प्रॉफिट निकालो, यहीं पे रहने देते हैं, पहले नेट प्रॉफिट निकालते हैं, क्योंकि विदाउट नेट प्रॉफिट आप जर्नल पी एंड एल तो बना ही नहीं सकते ना। तो यहाँ पे बाय जीपी आ जाएगा, दैट इज पंद्रह और बीस, पंद्रह और बीस, पंद्रह और बीस, तो टू नेट प्रॉफिट आ गया। कितने आएंगे नेट प्रॉफिट? दस आठ, ठीक है ना, दस अठारह, अठारह, चलिए आ जाइए। ये जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस। वैसे पीछे जगह बन जाता क्योंकि मैंने नीचे लिखा था शायद उसे, देखिए चलो छोड़ो, अब जाते हैं पीछे। तो सबसे पहले ये हम लिख लेते हैं, क्या है ये, जर्नल प्रॉफिट एंड लॉस। अब एक सवाल आएगा कि सर यहाँ पे जो जनरल एक्सपेंस है और पीछे जो आपने दिखाया है ये रहा, यहाँ पे भी जनरल एक्सपेंस आया हुआ है कि नंबर ऑफ, लेकिन किससे, लेबर वेलफेयर वगैरह इसमें, सॉरी ये कैंटीन है, जनरल जनरल एक्सपेंस आया तो था, नहीं लिखा, चलो कोई नहीं, मैं सोच रहा था कि मैंने यहाँ तो नहीं लिखा हुआ तो उसको एक्सप्लेन करते। आ जाइए, प्रॉफिट आ गया आपका दस और अठारह, तो बाय साइड में आएगा by net profit department cloth और डिपार्टमेंट टेलरिंग, इससे कितने हैं दस और इससे अठारह, टोटल मिला के थर्टी एट, ठीक है। अब हमारा इधर आ जाएगा टू अनरियलाइज, पहले तो वो लिख लें, एक एक्सपेंस भी है ना, to general expense. General expense कितने थे सर? जनरल एक्सपेंस था हमारा तेईस हजार रुपये, तो पहले तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब हमें ना नेट करके लिख दो, दो तरीके हैं इसके, जैसे हमारा क्लोजिंग स्टॉक बाय में होता है तो टू में उसका रिजर्व आ जाएगा, और जो टू में होता है उसका रिजर्व बाय में आ जाएगा, या फिर यहीं पे लिख दो आप इकट्ठा करके, ठीक है ना। तो मैं अलग-अलग ही लिख देता हूँ। टू अनरियलाइज प्रॉफिट ये है हमारा क्लोजिंग स्टॉक का, और क्लोजिंग स्टॉक का क्या आया चार हजार, और बाय अनरियलाइज प्रॉफिट किसका, ओपनिंग स्टॉक का कितना था उन्नीस सौ बीस, ओपनिंग स्टॉक का कितना था? 1920, बस खत्म। कौन सा? 28 है, उनतीस नौ सौ बीस माइनस उनतीस सौ बीस टू नेट प्रॉफिट। ये हमारा फाइनल नेट प्रॉफिट आ गया, जो कि कितना था? टोटल नेट प्रॉफिट तो 1 लाख है। हाँ नहीं, यहाँ पे मिसप्रिंट होगा, ये गलत होगा, फिर 1,37,000 तो आ ही नहीं सकता, इस पे ध्यान मत दीजिएगा। स्टॉक रिजर्व देख लीजिए, स्टॉक रिजर्व ठीक आ रहा है, ठीक है ना, तो वो नेट प्रॉफिट एरर है। ये कहीं हमारा किसका, हाँ अच्छा, अरे एरर नहीं है, देखो यहाँ एक पचास है और मैंने इधर 15 लिख दिया, तो ये अब आ जाएगा एक पैंतालीस, ठीक है, वो गलत नहीं है। और ये 20,000 है, ये तो ठीक है, बस यहाँ एरर हुआ, तो इसे एक पैंतालीस कर देना, नहीं नेट प्रॉफिट में भी तो जाएगा, एक पचास, एक पचास, एक पैंतालीस नेट प्रॉफिट, ये एक पैंतालीस होगा। और कितना आ गया ये? एक पैंतालीस और अठारह बताओ, वन सिक्सटी थ्री और प्लस उन्नीस सौ बीस, one sixty four nine hundred, one sixty four nine twenty, one sixty four, अब निकाल लो कितना आता है, वन थ्री सेवन, ठीक है, इसको बैलेंस कर दीजिए, यही सही आ रहा है। चलिए ये था हमारा एक और क्वेश्चन, क्लियर है ये सारा, ठीक है। तो एक बार नोट करो, फिर अब हम क्या देखेंगे, जब एक और क्वेश्चन देखते हैं एक्स्ट्रा, एक दूसरे को ट्रांसफर करते हैं, ठीक है ना। पहले यहाँ तक आप नोट करिए।